So hello friends, welcome to another video. दोस्तों, क्या आपको पता है कि redmi की तरफ से अब हमें बहुत ही जल्दी redmi 9 देखने को मिलेगा और अब इस फोन को कुछ दिनों के अंदर ही इंडिया में लॉन्च कर दिया जाएगा। जहां पर हमें देखने को मिलेगा Mediatek Helio G80 का chipset, quad rear camera का setup और भी बहुत कुछ। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे redmi 9 के बारे में और जानेंगे इस फोन की डिजाइन के बारे में, इसमें क्या कुछ स्पेसिफिकेशन मिलने वाला है और जानेंगे इस फोन की प्राइस क्या होने वाला है और Launch Date के बारे में। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी जानना चाहते हैं ज्यादा redmi 9 के बारे में तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। So friends, let's get started. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर बात किया जाए इस फोन की डिजाइन के बारे में तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 6.53 इंच की एक फुल एच डी प्लस डिस्प्ले, जो कि डिस्प्ले साइज में बहुत ही बड़ा होने वाला है, जो कि एक आईपीएस डिस्प्ले होने वाला है, जो कि वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले के साथ आने वाला है। साथ ही यहाँ पर आपको मिल जाएगा फेस अनलॉक का फीचर। इसी के साथ ही फ्रेंड्स, अगर बात किया जाए इस फोन की बैक पैनल की तो बैक पैनल में यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा पॉलीकार्बोनेट का बैक, जो कि three D glossy gradient finishing के साथ आएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा quad rear camera का setup और साथ ही यहाँ पर आपको मिल जाएगा फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर। और अब बात आती है redmi 9 की कैमरा के बारे में तो यहाँ पर रियर साइड में आपको देखने को मिलेगा quad rear camera का setup, जिसका मेन सेंसर होने वाला है 13 मेगापिक्सल का, जो कि f2.2 aperture के साथ आता है। उसी के साथ ही यहाँ पर आपको तीन और लेंस भी देखने को मिलेगा, जो कि होने वाला है 8 मेगापिक्सल का एक ultra wide angle lens, 5 megapixel का एक डेप्थ सेंसर और 2 मेगापिक्सल का एक माइक्रो लेंस भी दिया गया है। इसी के साथ ही फ्रेंड्स, अगर बात किया जाए इस फोन की फ्रंट कैमरा के बारे में तो फ्रंट कैमरा में यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा 8 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा, जो कि हमें वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि f2.2 aperture के साथ आने वाला है। इसके बाद फ्रेंड्स बात आती है इस फोन की प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर में यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा Mediatek Helio G80 का chipset और ये प्रोसेसर काफी पावरफुल और फास्ट प्रोसेसर भी है। अगर आप लोग गेमिंग करते हो तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको मिल जाएगा एंड्रॉइड 10 का सपोर्ट, जो कि रन करेगा एम आई यू आई 11 के ऊपर। साथ ही फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको इस फोन की दो रैम वेरिएंट देखने को मिलेगा, जो कि होने वाला है three G B RAM, thirty two G B internal memory और four G B RAM, sixty four G B internal memory. उसके बाद फ्रेंड्स, अगर बात किया जाए इस फोन की बैटरी के बारे में तो बैटरी में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पाँच हज़ार बीस एम एच की एक बड़ी बैटरी, जो कि बहुत ही बड़ी बैटरी है, जो कि 18 वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ आएगा, जिसके थ्रू आप अपने फोन को बहुत ही क्विक चार्ज कर पाएंगे। उसी के साथ ही यहाँ पर आपको मिल जाएगा 3.5 एम एम के headphone jack, USB type C port और हाइब्रिड सिम स्लॉट और आउट ऑफ द बॉक्स आपको एक 18 वाट का फास्ट चार्जर भी मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपको चार्जिंग और बैटरी को लेकर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। सो फ्रेंड्स, लास्ट में अगर बात किया जाए redmi 9 की प्राइस और Launch Date के बारे में तो फ्रेंड्स redmi 9 को इसी महीने में इंडिया में लॉन्च किया जा सकता है, लेकिन ये बात ऑफिशियली कंफर्म नहीं हुआ है। और उसी के साथ ही फ्रेंड्स, अगर बात किया जाए redmi 9 की प्राइस के बारे में तो फ्रेंड्स redmi 9 का जो बेस वेरिएंट मॉडल है, यानी कि three G B RAM, thirty two G B internal memory, उसका प्राइस होने वाला है इंडिया के अंदर ग्यारह हजार के अंदर। तो फ्रेंड्स, ये थी redmi 9 की डिजाइन, स्पेसिफिकेशन, प्राइस और Launch Date के बारे में कुछ जानकारी। सो फ्रेंड्स, अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन है इस फोन के रिगार्डिंग तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.